हेलो दोस्तों, अगर आपके घर के वाईफाई के रेंज इश्यूज़ है, यानी कोई पर्टिकुलर रूम में या फिर घर के कोई कोने में रेंज नहीं आता है, तो ये जो TP-LINK का range extender है ये आपका प्रॉब्लम 100% फिक्स कर देगा। और ये एक plug and play device है, यानी इसको आप कोई भी wall socket एक्सटेंशन बोर्ड में इजीली लगा के यूज़ कर सकते हो। तो चलिए देखते हैं कि ये रेंज कैसे एक्सटेंड करता है, इसको कॉन्फ़िगर कैसे करना है, और एंड में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ मैं बताऊंगा, तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखिए। तो सबसे पहले देखते हैं कि ये वर्क कैसे करता है। इसके लिए ये डायग्राम आप देख सकते हो। यहाँ पे ये मेन रूम में राउटर रखा है, जो कि मोस्ट केसेस में अपार्टमेंट्स में हॉल में राउटर होता है। और इमेजिन कीजिए कि आपके कोई बेडरूम के कॉर्नर में रेंज नहीं आता है और आपको बार-बार हॉल में शिफ्ट होना पड़ता है या फिर राउटर के नज़दीक जाना पड़ता है, तो उस केस में आप range extender को कहीं बीच में लगा सकते हो और फिर वो यहाँ से आगे ये जो आपको सर्कल दिख रहा है ये इसका कवरेज एरिया होगा और ये जो भी आगे का रेंज है वो कवर कर देगा। तो बेसिकली राउटर का सिग्नल इस तक जाता है और इससे आगे वो एक्सटेंड कर देता है। अब अगर बॉक्स कंटेंट्स की बात की जाए तो आपको बॉक्स में मिलेगा ये डॉक्यूमेंटेशन और ये range extender. डॉक्यूमेंटेशन को आप इनिशियल सेटअप वगैरह के लिए यूज़ कर सकते हो। और अगर range extender की बात की जाए तो आपको इस पे मिलते हैं दो antennas जो अच्छा खासा रेंज एक्सटेंशन में मदद करते हैं। ये डब्ल्यू पी एस बटन है जो यू एस वगैरह में लोग, अ, फॉर इजी सेटअप यूज़ करते हैं, पर अपन ये नहीं करेंगे। एंड, uh, पीछे के साइड में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको ये थ्री पिन वाला प्लग मिलता है। तो बेसिकली कोई भी थ्री पिन, uh, जो स्विच बोर्ड होता है उसमें आप इसको लगा सकते हो। और नीचे के साइड में है एक रीसेट बटन और एक ईथरनेट पोर्ट। तो चाहो तो आप अगर ईथरनेट केबल लगा के भी कोई डिवाइस कनेक्ट कर सकते हो। अब अगर इसके सेटअप के बारे में बात की जाए तो दो तीन अलग-अलग मेथड्स है इसको सेटअप करने के लिए। पहले तो है ये टेथर ऐप, दूसरा मेथड है वाया ब्राउज़र। तो ये ब्राउज़र वाला मैंने ऑलरेडी एक अलग वीडियो में कवर कर लिया है, वो आप देख सकते हो। इस वीडियो में देखते हैं कि इसको सेटअप कैसे कर सकते हैं वाया द टेथर ऐप। तो इसका सेटअप भी काफ़ी सिंपल है, इसको बस लगाना है कोई भी थ्री पिन वाले सॉकेट में। यहाँ पे आप देख सकते हो कि पावर लाइट चालू हो जाएगा। अब इसके बाद इंस्टॉल करते हैं TP-LINK का टेथर ऐप। तो ये मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल किया है, इसमें करते हैं साइन इन। और अगर आप फर्स्ट टाइम यूज़र हो तो ऑब्वियसली आपको एक अकाउंट बनाना पड़ेगा यहाँ पे। इसके बाद ये टू फैक्टर वेरिफिकेशन वगैरह आप चाहो तो सेटअप कर सकते हो, मैं स्किप करता हूँ अभी के लिए।
एंड इसके बाद करेंगे ऐड डिवाइस। यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना होगा range extender. Range extender में सिलेक्ट करेंगे स्टैंडर्ड रेंज एक्सटेंडर्स और ये बता रहा है कि plug in your extender to a power outlet, wait for about one minute until its power light is on, जो कि अपन ने पहले ही कर दिया है। इसके बाद करेंगे नेक्स्ट। अब लोकेशन परमिशन मांग रहा है। अब ये सर्च कर रहा है फॉर द extender और ऑटोमेटिकली उसको कनेक्ट कर लेगा। तो इसके बाद ये एक पासवर्ड पूछ रहा है which is not your WiFi password, बल्कि ये डिवाइस को एक्सेस करने के लिए एक पासवर्ड आपको डालना पड़ेगा। अब मैं यहाँ पे नॉर्मल एडमिन वन टू थ्री रख देता हूँ, बट आप कोई भी पासवर्ड रख सकते हो जो आपको याद रहे एंड विच इज़ सिक्योर. अब पासवर्ड एंटर करने के बाद ये जो नेक्स्ट चीज़ आपको दिखाएगा वो है अलग-अलग नेटवर्क्स, वाईफाई नेटवर्क्स आपके एरिया में। तो जो भी आपका नेटवर्क है उसको आप सिलेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने मेरा घर का नेटवर्क सिलेक्ट किया और एंटर करूँगा मेरा वाईफाई पासवर्ड। तो पासवर्ड एंटर करने के बाद जब नेक्स्ट करते हैं तो स्क्रीन पे आपको वो एक कंफर्मेशन दिखाएगा, यहाँ पे अप्लाई करना है। अब ये स्टेप पे जो भी अपन ने ऐप थ्रू कॉन्फ़िगरेशंस किए उसको वो range extender में लोड कर देगा, ताकि you don't have to do, do this again and again. तो आप चाहो तो range extender बंद हो जाए या जो भी हो जाए, when you turn it back on it will automatically connect to your network. अब ये दिखा रहा है कि कहाँ पे range extender लगाना चाहिए। तो इन लोगों ने लिखा है कि plug in the extender about half way between your router and the WiFi dead zone, यानी अगर, अ, तीस मीटर पे आपका डेड जोन है तो फिफ्टीन मीटर्स के अराउंड ये range extender लगाना चाहिए। अब मैंने मूव कर दिया range extender को टू अ डिफरेंट लोकेशन, तो मैं क्लिक करता हूँ लुक्स गुड पे और फाइनली एक कंफर्मेशन स्क्रीन दिखाता है कि you are connected to the network और सारा सेटअप हो गया है। तो ये था सेटअप के बारे में। अब देखते हैं इसका एक्चुअल डेमोन्स्ट्रेशन। तो मैं मेरे लैपटॉप को कनेक्ट करता हूँ और देखते हैं कि स्पीड वगैरह कैसे मिलता है। तो यहाँ पे मेरे लैपटॉप पे आप देख सकते हो कि जो मेरा एग्जिस्टिंग नेटवर्क है उसका रेंज काफ़ी कम आ रहा है ये रूम में। और अब मैं कनेक्ट करता हूँ अपने एक्सटेंडेड नेटवर्क से जिसका वाईफाई नेम है ई एक्स टी से एंड हो रहा है। तो ये हो गया है कनेक्ट और अब आप देख सकते हो कि range is like hundred percent over here. और यहाँ पे आप देख सकते हो कि स्पीड वगैरह भी काफ़ी अच्छा मुझे मिल रहा है with an extended range. Guys, ये था एक छोटा सा वीडियो जिसमें हमने देखा कि कैसे एक range extender यूज़ करके आप अपने वाईफाई का रेंज इंक्रीज़ कर सकते हो। तो अगर आपको कोई भी क्वेश्चन हो अबाउट दिस प्रोडक्ट या फिर ये प्रोसेस जो हमने इस वीडियो में देखा, तो आप नीचे कमेंट्स में लिख सकते हो और मैं उसको आंसर कर दूंगा। So thank you guys for watching this video and do subscribe to my channel.